Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe. तो क्रोशिए से आज हम ये Bal Gopal जी की पाँच नंबर की ड्रेस बनाएंगे और ये छोटी और बड़ी किस तरह से बनाएंगे वो भी मैं वीडियो के लास्ट में दिखाऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो देखिए ये हमने येलो और ये डार्क फिरोजी कलर में बनाया है और ये अब हम पर्पल और क्रीम कलर से बनाएंगे। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने पाँच नंबर की चोली बना करके रेडी रखी है और मैंने इसकी वीडियो अपनी चैनल पे आगे डाल दी है, तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां पर जा कर के आप देख सकते हैं। अगर आप पाँच नंबर की चोली बनाना चाहे तो चार नंबर, दो नंबर सारी चोली मैंने अपनी चैनल पे डाल दी है। और स्लिप स्टिच से मैं यहाँ पर घेरे की साइड तक आ गई हूँ। देखिए पाँच से, क्योंकि ये बीच में से घेरा स्टार्ट करेंगे तो झोल आएगा, इसलिए स्लिप स्टिच से यहाँ पर आ गई हूँ। तो इस तरह से अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इसी होल में डाल करके एक बार और डबल क्रोशा करेंगे। तो एक ही चेन में दो बार डबल क्रोशे हो गए। इसी तरह से ये राउंड पूरा कंप्लीट करेंगे। और इसमें मैंने ये बारह नंबर का क्रोशिया यूज किया है। देखिए हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशा बना करके ये राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए इस तरह से। देखिए राउंड पूरा हो चुका है। यहाँ पर अब हम तीसरी चेन में जा करके एक दो तीन और तीसरी चेन में जा करके स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर धागा चेंज करेंगे। देखिए ये जो येलो राउंड है हमारा, तो अब हम वहाँ पर एक क्रीम वाला धागा स्टार्ट करेंगे। ये क्रीम धागे में मैंने लोट लगा करके रखी है, तो इस नोट को इस तरह से आगे की तरफ खींच लेंगे। तो इस तरह से ये धागा स्टार्ट हो गया हमारा। अब ये पर्पल धागे को थोड़ा सा खींच लेंगे और अगली वाली चेन में जा करके सिंगल क्रोशा करेंगे। देखिए तो ये सिंगल क्रोशा हो गया हमारा। अब एक चेन स्किप कर देंगे और दूसरी वाली में जा करके देखिए एक हमने स्किप कर दी और दूसरी वाली दूसरी वाली जो चेन है हमारी इसमें जा करके हम पांच बार डबल क्रोशा करेंगे एक ही चेन में। तीन, ये चार और पाँच। तो ये पांच बार हमारे डबल क्रोशा एक ही चेन में हो गया। और अब हम फिर से एक चेन स्किप कर देंगे। देखिए ये स्किप कर देंगे और अगली वाली में जा करके देखिए एक क्रीम वाला धागा है वो साथ ले लेंगे और पर्पल वहाँ पर ही रहने देंगे। फिर से एक चेन को हमने स्किप कर दी और यहाँ पर सिंगल क्रोशा बना लिया। तो अब आगे जा कर के फिर से एक छोड़ देंगे और दूसरी वाली में जा कर के पांच बार डबल क्रोशा करेंगे। तो इसी तरह से आप बनाते जाइए। दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच हो गया। एक स्किप कर दे और दूसरी वाले में जा कर के सिंगल क्रोशिया, फिर से एक स्किप कर दे और अगली वाले में जा कर के पांच बार डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से आप ये राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए ये राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर मैंने एडजस्ट करने के लिए आखिरी में जो हमारा एडजस्ट होता है इसके बाद एक चेन छोड़नी थी हमें, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो चेन स्किप की है। हर एक के बीच में हमने एक एक ही चेन स्किप की है। देखिए इसके बाद एक, फिर से यहाँ पर एक, हर एक के बाद एक एक ही की है, लेकिन मैंने यहाँ पर आखिरी वाली में एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर सिर्फ दो चेन स्किप की है एक बार। तो आप भी इसी तरह से एडजस्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर अब हम स्लिप स्टिच से धागा जॉइंट कर देंगे। तो ये हमारा राउंड पूरा हो गया। अब हम यहाँ पर कलर फिर से पर्पल लगाएंगे और इस जो क्रीम वाला जो हमारा धागा है इसे पीछे ऐसे ही रहने देंगे और यहाँ पर इसे जॉइंट कर देंगे और पीछे से क्रीम वाले धागे को थोड़ा सा खींच लेंगे और यहाँ पर एक बार पर्पल से स्लिप स्टिच कर देंगे तो ये धागा स्टार्ट हो जाएगा। तो ये धागा हमारा स्टार्ट हो गया। देखिए इस तरह से धागा हम बदलेंगे। इस तरह से होल में डाला, फिर से निकाला, ये दो लूप रहने देंगे और अब यहाँ पर पर्पल धागा ऐसे स्टार्ट करेंगे इस तरह से, इस दो लूप में से निकाल देंगे और फिर से पीछे से क्रीम वाला धागे को खींच लेंगे। और अब यहाँ पर हम छः छः बार चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः चेन बना ली हमने। इसके बाद हम लूप लेकर के इसी सिंगल क्रोशे के ऊपर जहां हमने छः चेन बनाई है इसी के ऊपर हम डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। तो एक हमारा वी शेप आ जाएगा। और अब यहाँ पर हम एक चेन लेंगे और ये जो हमने पांच बार डबल क्रोशिया किया था, एक और दो, तो तीसरा हमारा बीच वाला होता है, तो इसके ऊपर हम एक बार सिंगल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। फिर से एक चेन लेंगे और फिर से लूप लेकर के ये वाले सिंगल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में तीन चेन लेंगे और फिर से इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से वी शेप बन जाएगी। और फिर से एक चेन लेकर के इनके बीच वाला जो डबल क्रोशिया होता है पांच के बीच वाला, इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर से एक चेन लेंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड कर लीजिए। और पहले हमने जो छः बार चेन बनाई थी तो तीन हमारे डबल क्रोशे की हाइट के लिए और तीन ये बीच वाली। तो इसी तरह से हमने पहले छः बार चेन बनाई थी। अब हम बीच में तीन बार चेन लेंगे और इसी होल में जा कर के डबल क्रोशिया करेंगे। तो इसी तरह से आप बना लीजिए राउंड।
तो ये राउंड हमारा पूरा हो गया। यहाँ पर हमने आखिरी बार सिंगल क्रोशा लेने के बाद एक चेन भी ले ली और अब यहाँ पर हम तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे। एक, दो और तीन, तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब यहाँ पर हम एक बार फिर से सिंगल क्रोशा बना लेंगे और एक और दो चेन बना लेंगे। एक हमने सिंगल क्रोशा किया, दो हमारी चेन, तो ये हमारे डबल क्रोशे के हाइट के लिए तीन चेन बन गई। और अब हम इसी होल में जा करके सात बार डबल क्रोशा करेंगे। एक हमारे तीन की चेन और छह बार हम डबल क्रोशा करेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, ये छः और ये सात, सात बार हमारे डबल क्रोशे एक ही होल में। और अब ये सिंगल क्रोशे के ऊपर एक बार सिंगल क्रोशा और अब अगले होल में जा करके फिर से सात बार डबल क्रोशा। चार, पाँच, छः और ये सात। तो ये सात बार हमारे डबल क्रोशे हो गए। अब हम अगले वाले के ऊपर सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशा कर देंगे। तो इस तरह से आप ये राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया और अब यहाँ पर हमने सात बार डबल क्रोशे बना लिए और ये सिंगल क्रोशे के ऊपर हम सिंगल क्रोशा बनाएंगे, लेकिन इस तरह से ये दो लूप हो गए हमारे। अब ये हमारे यहाँ पर तीन की चेन है, इस तीन की चेन में तीसरी चेन में डाल करके यहाँ से धागा निकालेंगे और यहाँ से इनके बीच, दोनों के बीच से निकाल देंगे। इस तरह से हम जॉइंट करेंगे यहाँ पर। और अब हम यहाँ पर धागा चेंज कर देंगे, ये धागे स्टार्ट कर देंगे क्रीम वाला। और यहाँ पर फिर से एक बार इसकी इस तरह से जॉइंट कर देंगे। और यहाँ पर अब हम फिर से छः चेन बनाएंगे, छः चेन बनाएंगे, लेकिन इस सिंगल क्रोशा है इसके लिए पांच और चेन बनाएंगे। एक हमने सिंगल क्रोशा किया तो एक चेन बनाई, अब दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी, तो ये पांच चेन हो गई। अब इसी जगह पे हम फिर से यहाँ पर क्रोशा डाल करके वी स्टिच बनाएंगे इस तरह से। सॉरी मैंने साइड में डाल दिया, इसी जगह पे हम डाल करके वी स्टिच बनाएंगे।
इस तरह से। देखिए तो ये हमारा पहला वी स्टिच इसी तरह से बनेगा। तो अब हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और ये जो हमने सात बार डबल क्रोशे बनाए थे, तो देखिए इसके बीच वाला जो डबल क्रोशा होता है, एक दो तीन और चार, चौथा हमारा बीच वाला होता है, तो इसके ऊपर हम सिंगल क्रोशा करेंगे। और इस वी स्टिच के बाद मैंने दो चेन बनाई है, देखिए, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा खिंचाव आता है तो आप तीन ले सकते हैं और आपकी चेन यहाँ तो इस तरह से आप मुड़ती है तो आप कम कर सकते हैं और खिंचाव आता है तो ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर दो चेन लेती हूँ। यहाँ पर फिर से लूप लेकर के इस सिंगल क्रोशे के ऊपर हम वी शेप बनाएंगे इस तरह से। फिर से तीन चेन लेंगे, जैसे हमने आगे बनाया था इसी तरह से वी शेप बनाएंगे। इसी होल में डाल करके दूसरा डबल क्रोशा बनाया, फिर से दो चेन लेंगे और फिर से एक दो तीन और चार, चौथे चेन में जा करके सिंगल क्रोशा करेंगे। फिर से तीन चेन लेंगे और फिर से इस सिंगल क्रोशे के ऊपर वी स्टिच बनाएंगे। एक दो और तीन चेन लेंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड कर लीजिए। सॉरी, दो चेन बनाई और चौथी चेन में जा कर के सिंगल क्रोशा। तो इन चेन के बारे में आप फिर से एक बार देख लीजिए। आप यहाँ पर मैंने दो ली है तो आप तीन लेना चाहे तो भी ले सकते हैं और कम करना चाहे तो भी कर सकते हैं। आप इस तरह से नीचे रख करके देख लीजिए, अगर आपको खिंचाव लगे तो आप बढ़ा सकते हैं और मुड़े तो आप घटा सकते हैं। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया और अब हम यहाँ पर तीन चेन बना लेंगे और यहाँ पर एक हमारा सिंगल क्रोशिया था और एक और दो, ये तीसरी चेन हो गई हमारी। तो इसमें जा करके स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर इस होल में एक बार फिर से सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो ये हमारा होल में, होल के अंदर धागा स्टार्ट हो गया। अब हम फिर से दो चेन बनाएंगे और अब इसी होल में जा करके हम आठ बार डबल क्रोशिया करेंगे और एक हमारे तीन की चेन, तो टोटल हमारे नौ बार डबल क्रोशे हो जाएंगे। एक दो तीन चार पाँच हो गए, छः सात आठ और ये नौ। तो एक ही लूप के अंदर हमारे नौ बार डबल क्रोशे हो गए। अब सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशिया और फिर से इस होल में जा कर के फिर से नौ बार डबल क्रोशिया करेंगे। और ये डबल क्रोशिया हम बहुत ढीले हाथ से बनाएंगे, टाइट बिल्कुल नहीं करेंगे वरना खिंचाव आएगा।
छः, सात, आठ और ये नौ। तो ये नौ बार हो गए। फिर से सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशिया, देखिए इस तरह से इसमें नौ, फिर से सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशिया, फिर से नौ। तो इसी तरह से आप हर एक के अंदर नौ नौ बार बना लीजिए। तो इस तरह से राउंड पूरा कर लीजिए। देखिए राउंड पूरा हो गया हमारा। और अगली बार की तरह हम इस सिंगल क्रोशे के होल में डालेंगे और निकालेंगे। ये दो लूप हमारे रह गए। अब हम यहाँ पर तीसरी चेन में डाल करके यहाँ से धागा लेकर के इन तीनों में से निकाल देंगे। तो इस तरह से जॉइंट हो गया। और अब यहाँ पर हम जो हमारा सिंगल क्रोशे के पास वाला जो होल था इसमें डाल करके अब हम पर्पल धागे को स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि ये टाइट रहेगा। अब हम क्रीम धागे को पीछे से खींच लेंगे। तो इस तरह से ये पर्पल धागे को हम स्टार्ट करेंगे। और आप ये देख लीजिए अगला राउंड देखने से पहले आप शायद एक और दो नंबर कान्हा जी के लिए बनाना चाहे तो इतना बना करके ये लास्ट वाला राउंड जो है हमने बनाया है इसे बना लीजिए। ये लास्ट वाला राउंड तो जैसे हम इसके लास्ट में आएंगे तभी बताएंगे किस तरह से बनाना है, लेकिन ये राउंड आप यहाँ पर बना सकते हैं तो आपके ये एक और दो नंबर कान्हा जी के लिए बन जाएगी। यहाँ पर से ये आप पूरा कर लीजिए, ये पर्पल वाला राउंड मत बनाइए तो आपकी छोटी ड्रेस बन जाएगी। और अब हमें यहाँ पर ये पर्पल राउंड स्टार्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर हम फिर से पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार और पाँच, पांच चेन बना ली। अब इसी होल में डाल करके इस सिंगल क्रोशे के ऊपर एक डबल क्रोशा बनाएंगे। तो इस तरह से वी शेप हो गया। और फिर से तीन चेन लेंगे, एक दो और तीन, और फिर से इसी होल में डालेंगे। तो ये दो बार वी शेप हो गया। यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे और फिर से इसी होल में डालेंगे। टोटल तीन बार वी शेप एक ही होल में हम बनाएंगे। तो देखिए पहले हमने पांच चेन बनाई थी, फिर तीन चेन लेकर के डबल क्रोशा, फिर तीन चेन लेकर के डबल क्रोशा, तो एक ही होल के अंदर इस तरह से तीन आ जाएगी। और अब यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे, एक दो और तीन। तीन चेन लेकर के ये जो हमारे नौ डबल क्रोशे थे देखिए यहाँ से गिनेंगे एक दो तीन चार और पाँच। तो ये हमारा पांचवा जो है वो हमारा बीच वाला होता है, तो इसके ऊपर हम सिंगल क्रोशा कर देंगे और फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो और तीन। तीन चेन बनाने के बाद लूप लेकर के इस सिंगल क्रोशे के ऊपर डबल क्रोशा बनाएंगे। फिर से तीन चेन लेंगे, एक दो और तीन। तीन चेन लेने के बाद इसी जगह पर एक बार फिर से डबल क्रोशा करेंगे और फिर से तीन चेन लेंगे, एक दो और तीन। फिर से यहाँ पर जो बीच वाला हमारा डबल क्रोशा होता है, एक दो तीन चार और पाँच, तो पांचवे के ऊपर फिर से सिंगल क्रोशा कर देंगे। तो एक बार हमारा तीन लूप आएगा इस तरह से वी शेप का और एक के ऊपर एक बार ही। तो अब हमारा तीन बार आएगा अगले वाले होल में, एक दो और तीन चेन लेकर के, दो और तीन चेन लेकर के इसमें डालेंगे और इस तरह से तीन चेन लेंगे और फिर से इसी होल में डालेंगे, फिर से तीन चेन लेंगे और आगे हमने जैसे तीन बार बनाया था इसी तरह से हम तीन बार बना लेंगे। तो देखिए ये टोटल हमारे तीन बार हो गए। फिर से तीन चेन लेंगे और यहाँ पर जो बीच वाला पांचवा होता है हमारे, एक दो तीन चार और पाँच, पांचवे के ऊपर सिंगल क्रोशा कर लेंगे। तो इसी तरह से आप पूरा राउंड बना लीजिए। यहाँ पर अब एक ही बार वी स्टिच बनाएंगे। तो इस तरह से आप राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए राउंड पूरा हो चुका है और अब यहाँ पर हम तीन चेन बना करके इसके साथ इसे जॉइंट कर देंगे। यहाँ पर तीसरी चेन जो हमारी है इसके साथ स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे इस तरह से। और अब हमें यहाँ पर ये जो हमारा तीन लूप था इसके पहले लूप में जा कर के फिर से एक बार सिंगल क्रोशा कर देंगे और यहाँ पर दो चेन बना लेंगे। तो ये हमारे तीन की तीन जो चेन हमारी होती है इस तरह से हो जाएगा। पहला हमारा सिंगल क्रोशा और इसके बाद दो चेन, तो एक डबल क्रोशे के हाइट के लिए ये आ जाएगा। तो यहाँ पर अब हम छः बार डबल क्रोशा बनाएंगे। तो एक हमारे तीन की चेन और छः बार डबल क्रोशा, तो ये हमारे टोटल सात हो जाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात।
तो ये सात बार हो गया। और अब हमें जो ये हमारा अगला वाला लूप है वी स्टिच का, इसके अंदर जा कर के सिंगल क्रोशा कर देंगे। और अब हम दूसरे होल में जा कर के फिर से सात बार डबल क्रोशा करेंगे। यहाँ पर सात बार किया, इसी तरह से इस होल में भी सात बार बना लेंगे, बीच वाले में सिंगल क्रोशा। तो ये हमने इस लूप में भी सात बार बना लिया। और अब आगे इस सिंगल क्रोशे के ऊपर अब हमने कोई चेन नहीं बनानी है। सात बार डबल क्रोशा किया, इसके बाद सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशा बना लेंगे। और अब हमें अगले वाले जो है हमारा एक ही we stitch था, देखिए एक बार तीन है और एक बार एक है, तो इस तीन के अंदर हमने दो बार बना लिया, बीच में हमने सिंगल क्रोशा लिया। तो अब अगले वाले होल में जा करके अब हम नौ बार यहाँ पर डबल क्रोशा बनाएंगे। तो देखिए ये वाले लूप ने हमने नौ बार डबल क्रोशिया बना लिया। तो अगले वाले सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशिया। और अब हमें फिर से ये जो हमारा तीन लूप था आगे हमने जैसे बनाया इसी तरह से पहले के अंदर सात बार डबल क्रोशिया, चार, पाँच, छः और ये सात। तो ये सात बार हो गया। बीच वाले में जा कर के सिंगल क्रोशिया और अगले वाले में जा कर के फिर से सात बार। तो इसी तरह से आप ये राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए। देखिए पहले हमने सात बार डबल क्रोशा लिया, बीच में एक सिंगल क्रोशा, फिर से सात बार, फिर से सिंगल क्रोशे के ऊपर हमने सिंगल क्रोशा बनाया और ये जो हमारा एक ही we stitch था इसके अंदर हमने नौ बार बनाया और फिर से आगे इसी तरह से जैसे हमने यहाँ पर बनाया। तो इस तरह से आप ये राउंड पूरा कर लीजिए। तो देखिए ये राउंड पूरा हो गया है हमारा। अब हमें यहाँ पर इस तरह से ज्वाइंट करना है। देखिए इस सिंगल क्रोशे के ऊपर क्रोशे को डाल करके धागा लेकर के क्रोशे में इस तरह से दो लूप रहने चाहिए हमारे। और अब यहाँ पर हमने जो पहले तीन चेन बनाई थी इसकी तीसरी वाली चेन में जा करके इस तरह से लूप लेकर के आएंगे और ये जो दो लूप हमारे क्रोशे में थे उसे भी हम एक साथ निकाल देंगे। तो इस तरह से ज्वाइंट करेंगे हम। और अब हम यहाँ पर एक क्रीम वाला धागा स्टार्ट करेंगे। तो ये क्रीम धागा स्टार्ट हो गया हमारा। अब नीचे जा कर के इस सिंगल क्रोशे के पास वाले होल में जा कर के एक बार फिर से यहाँ पर सिंगल क्रोशा बना देंगे। देखिए इस तरह से। तो ये हमारा क्रीम धागा स्टार्ट हो गया और पर्पल को थोड़ा सा पीछे से खींच लेंगे। और अब यहाँ पर हम पांच चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। पांच चेन बनाने के बाद इसी होल में जा कर के फिर से एक बार डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये हमारा वी शेप हो गया।
और यह अब यहाँ पर एक, दो और तीन चेन बनाएंगे। और ये जो सात हमारे डबल क्रोशे थे इनके बीच वाले में एक, दो, तीन और चार, चौथा जो डबल क्रोशा होता है इसके ऊपर हम सिंगल क्रोशा बना देंगे और फिर से तीन चेन लेंगे। और अब यहाँ पर लूप लेकर के इस वाले सिंगल क्रोशे के ऊपर एक बार डबल क्रोशा बनाएंगे और यहाँ पर भी हम we stitch बनाएंगे। तो बीच में तीन चेन लेंगे और फिर से इसी होल में जा कर के एक बार डबल क्रोशा करेंगे। तो इस तरह से हो जाएगा। और फिर से तीन चेन लेंगे और फिर से यहाँ पर जो हमारा बीच वाला डबल क्रोशा होता है इस सात के बीच में चौथा वाला जो हमारा डबल क्रोशा होता है इसके ऊपर सिंगल क्रोशा बना लिए। अब हमें फिर से तीन चेन लेनी है और इस सिंगल क्रोशे के ऊपर वी शेप बनाना है, एक, दो और तीन, और इसी होल में डाल करके फिर से इस तरह से एक, दो और तीन चेन बना दी। और अब हमने जो यहाँ पर नौ बार डबल क्रोशा बनाया था तो इसमें हमारा पांचवा वाला डबल क्रोशा बीच वाला होता है, तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, तो पांचवें के ऊपर सिंगल क्रोशा बना देंगे। तो फिर से तीन चेन लेंगे और अब फिर से इस सिंगल क्रोशे के ऊपर वी शेप बनाएंगे। तो हर एक हमारा सिंगल क्रोशा जब आता है इसके ऊपर हम इस तरह से वी शेप बनाएंगे। और ये जो हमारा एक ही लूप में नौ बार और सात बार लिया है, इसके ऊपर जो बीच बीच वाला डबल क्रोशा होता है इसके ऊपर सिंगल क्रोशे से ज्वाइंट करेंगे। और जहाँ पर हमारा ये सिंगल क्रोशे वाला आता है यहाँ पर हम ऐसी वी शेप बनाएंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड पूरा कर लीजिए। तो देखिए राउंड भी हमारा पूरा हो गया और अब यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशा बना करके तीन चेन बना ली। और अब यहाँ पर हमारी जो तीसरी चेन होती है इसके साथ हम ज्वाइंट कर देंगे एक, दो और तीन। तो ये जो हमारी तीसरी चेन है इसमें जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ पर फिर से एक बार सिंगल क्रोशा कर देंगे और एक और दो, दो चेन बनाई, एक सिंगल क्रोशा, तो ये हमारे तीन चेन बराबर हो गया और एक डबल क्रोशे के हाइट के लिए आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पर एक ही होल में नौ बार डबल क्रोशा करेंगे। तो तीन बार हुआ, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, नौ बार हो गया। और अब हमें यहाँ पर सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशा बनाना है और अगले वाले we stitch में जा करके फिर से नौ बार। तो इसी तरह से आप बना लीजिए, हर एक we stitch के अंदर नौ बार डबल क्रोशिया और सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशिया। तो इसी तरह से आप ये पूरा राउंड बना लीजिए। देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा तीन तीन छः हो गया सात, आठ और ये नौ, और अगले वाले सिंगल क्रोशे के ऊपर सिंगल क्रोशे, और यहाँ पर फिर से नौ बार। तो इसी तरह से आप बना लीजिए। तो देखिए राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर अब हम इस ये जो हमारा क्रीम वाला राउंड था इसे यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया ले लिया। अब हम तीसरी चेन में जा करके स्लिप स्टिच से जॉइंट कर देंगे और अब यहाँ पर अब ये हमारा जो लास्ट वाला राउंड है वो हम बनाएंगे। तो इसमें हम पर्पल धागा स्टार्ट करेंगे और अब ये हमारा जो क्रीम वाला धागा है इसे हम साथ में ले लेंगे क्योंकि अब हमारा क्रीम वर्क फिनिश हो चुका है। तो यहाँ पर से अब हम थोड़ा सा खींच लेंगे और ये जो पर्पल धागा स्टार्ट हो गया इसे हम यहाँ पर पहले वाले में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे और इसे पूरी चेन नहीं उठाएंगे। देखिए ये जो हमारा लूप होता है इस तरह से पूरा नहीं उठाएंगे, एक ही धागा उठाएंगे पीछे वाला, इस तरह से। तो ये हमारे नौ नौ बार डबल क्रोशे है, तो ये हम चार बार स्लिप स्टिच करेंगे और पांचवें के ऊपर सिंगल क्रोशा करेंगे। देखिए ये तीन हो गई और ये चार। तो यहाँ पर हमने एक बार शुरू किया था तो ये हमारी टोटल पाँच हो गई है। तो सॉरी यहाँ पर अब हमें स्लिप स्टिच नहीं बनानी है, पांचवी चेन के अंदर हमें सिंगल क्रोशा बनाना है इस तरह से। और अब हम इसके ऊपर तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर ये जो हमारा सिंगल क्रोशे के ऊपर लूप दिखता है वहाँ पर जॉइंट करके सिंगल क्रोशा बना देंगे। और अब हम यहाँ पर फिर से आगे पहले की तरह ही स्लिप स्टिच बनाएंगे। और स्लिप स्टिच एकदम ढीले हाथ से बनाना है, टाइट करेंगे तो इसमें खींचाव आएगा। ये पूरी ड्रेस आप ढीले हाथ से ही बनाएंगे, लेकिन वरना इसमें खिंचाव बहुत आएगा। आप इसे ढीले हाथ से ही बनाइए। तो इस तरह से आगे भी करते जाइए। तो यहाँ पर इस राउंड की हमारी पहली स्लिप स्टिच हो गई, एक दूसरी, तीसरी और ये चौथी। तो पांचवी के अंदर जा कर के सिंगल क्रोशा बनाएंगे, फिर से तीन चेन लेंगे और इसी के ऊपर इन दो लूप को उठा करके सिंगल क्रोशा बना देंगे और फिर से आगे इसी तरह से स्लिप स्टिच करते जाएंगे। और देखिए पीछे वाला एक ही लूप उठाना है। तो इस तरह से आप ये राउंड पूरा कर लीजिए। देखिए तो देखिए ये राउंड पूरा हो गया है और यहाँ पर जहाँ पर हमने शुरुआत की थी वहाँ पर जा कर के एक बार फिर से स्लिप स्टिच कर देंगे और एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे। तो देखिए ड्रेस हमारी बन करके रेडी हो गई है। और इसे छोटी बनाना चाहे तो मैंने बताया था आपको कि आप ये राउंड के बाद भी ये लास्ट वाला राउंड बना ले, ये जो हमारा क्रीम राउंड पूरा हो जाए इसके बाद ये बना ले, तो ये आपकी 2 और 3 नंबर कान्हा जी के लिए हो जाएगी। और इस राउंड के बाद भी आप ये लास्ट वाला राउंड बनाएंगे तो यहाँ पर ये जो हमारी दो दो बनी है वो इसके पास आएगी, इस तरह से दो साइड में बनेगी और एक यहाँ पर बनेगी। तो ये आप 3 और 4 नंबर कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। और इस, इसे भी बड़ा बड़ी बनाना चाहे तो ये वाला जो राउंड है यहाँ पर फिर से आप बनाएंगे। ये जो हमने बनाया था एक ही लूप में हमने 3 बार भी स्टिच किया था और फिर से एक बार बनाया था, तो इसी राउंड आप एक बार इसके बाद इस क्रीम के बाद बना ले और फिर से ये लास्ट वाला बनाए तो आपकी 6 और 7 नंबर कान्हा जी की बन जाएगी। और इसकी चौड़ाई की बात करें तो इसे 8 इंच है, देखिए ये 8 इंच बनी है। और ये ड्रेस भी इसी तरह से है, ये भी 5 नंबर की बनाई है मैंने, 5 और 6 नंबर दोनों कान्हा जी को आ जाएगी, तो ये भी 8 इंच की है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा। और अगर आपको ये ड्रेस पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बाजू में बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.